हेलो दोस्तों and welcome back to another video. And आज की इस वीडियो में इंस्टॉल करने वाले हैं न्यू Target UI हमारे QBCore सर्वर में। सो स्टार्ट करते हैं हम आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले आपको आ जाना है इस गिटहब पेज पे एंड इस टारगेट डिज़ाइन को डिज़ाइन किया है स्लोपी डिज़ाइंस ने। सो आप इनको भी चेकआउट ज़रूर कर लेना। इसके बाद हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले इसको डाउनलोड कर लेना है। उसका बटन आपको यहीं पे मिल जाएगा एंड जब भी डाउनलोड हो जाए आपको इसको ओपन करना है। एंड ये जो टारगेट अपडेट है ये आपको मिलता है QTarget के लिए, QB-Target के लिए, as well as OX-Target के लिए भी। बस आपको क्या करना है, इनको ओपन करना है एंड यहाँ पे जो जो फाइल्स है वो आपको रिप्लेस करनी है। सो हमारे केस में हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं QB-Target. सो यहाँ पे सबसे पहले हम चलते हैं हमारे सर्वर में, उसके बाद हम चलते हैं क्यूबी में एंड फिर चलते हैं हम यहाँ पे QB-Target में। सो QB-Target हमें मिल जाएगा कुछ यहाँ पे, ये रहा। एंड इसके बाद यहाँ पे जो HTML folder है आप ये डिलीट कर दो। इसके अलावा आप ये FX manifest folder भी डिलीट कर दो। एंड उसके बाद ये जो दो फाइल्स है आपको इनको सिंपली एक्सट्रैक्ट कर लेना है यहाँ पे। याद रखना अगर आप कोई HTML में चेंजेस करते हो तो आपको वो वाले चेंजेस यहाँ भी करने पड़ेंगे। एज वेल एज अगर आपको कोई कलर्स वगैरह भी चेंज करें तो आप यहाँ से कर सकते हो वेरी इजीली। आपको सिंपली CSS वाली फाइल में जाके आप अपने हिसाब से कलर ऐड करने हैं एंड यहाँ पे आपका काम हो गया। इसके बाद हमें यहाँ पे इसको टेस्ट भी करना है एंड इसको टेस्ट करने के लिए मैं किसी भी एक स्क्रिप्ट में टारगेट इनेबल कर देता हूँ। एंड उसके लिए मैं सबसे पहले चल लेता हूँ यहाँ पे एम्बुलेंस जॉब में एंड यहाँ पे कन्फिग लुआ में आके मैं जो टारगेट है इसको इनेबल कर लेता हूँ। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे हमें ई प्रेस करना पड़ता है कुछ भी करने के लिए। सो मैं इसको कर देता हूँ ट्रू एंड जैसे मैंने इसको ट्रू किया यहाँ पे हमारा काम हो गया। सो, अब हम चलते हैं हमारे सर्वर में एंड टेस्ट करते हैं इस स्क्रिप्ट को। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap hosting जो है FiveM official hosting partner and इनके हेल्प से आप अपना FiveM server host कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट। एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। सो, यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपने FiveM server में एंड यहाँ पे मैं सीधा आ चुका हूँ हॉस्पिटल में। सो, अब चलते हैं एंड इसको चेक करते हैं। सो, यहाँ पे मैं करता हूँ थर्ड आई एंड यहाँ पे थर्ड आई पे आप देख सकते हो आपको एक पल्स दिख रही होगी एंड वो भी यहाँ पे ब्लिंक करेगी जैसे ही मैं यहाँ पे इस टेलीफोन के पास इसको लेके आता हूँ। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें एक एनिमेशन आ गया। अगर मैं इसको हटाता हूँ तो एनिमेशन नहीं है एंड यहाँ पे अगर मैं करता हूँ वापस तो यहाँ पे एक एनिमेशन भी आ जाता है। आप इस एनिमेशन को भी चेंज कर सकते हो अपने एंड से। जब यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा चेक इन बटन। एंड ऐसे ही अगर आप यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस ऐड करते हो सो यहाँ पे इसके आसपास सारे बटन्स आपको दिखेंगे कुछ इसी वे में एंड ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है अगर आप इसमें थोड़े बहुत चेंजेस करोगे अपने एंड से, इसके CSS में चेंजेस करोगे एंड यहाँ पे कुछ कलर्स वगैरह ऐड कर दोगे। एंड अगर आपके FiveM server में पहले से ही टारगेट इनेबल्ड है तो आपको बस यहाँ पे जो रिप्लेसमेंट वाला काम था वो आपको करना है एंड ये हर जगह अपडेट हो जाएगा, आपको बाकी कुछ भी नहीं करना। सो यहाँ पे मैं चेक इन कर लेता हूँ एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये बड़े अच्छे से वर्क भी कर रहा है। सो, यही थी दोस्तों आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है। एंड इसके अलावा अगर आपको कोई सजेशन है तो आप मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताना, मैं ज़रूर से ट्राई करूंगा उसको इंप्लीमेंट करने का। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM server इनके गेम सर्वर होस्टिंग में, या फिर आप बाय कर सकते हो VPS।
या फिर रूट सर्वर अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM RP server है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना because उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।